हेलो स्टूडेंट्स, DENIL CLASSES में आपका स्वागत है। आज 15 APRIL 2024 का करंट अफेयर देखेंगे, जो आपके राजस्थान की सभी प्रतियोगी परीक्षा, आपके स्टेनो की बात कर लो, अभी LDC की एग्जाम चली उसकी बात कर लो, महिला सुपरवाइजर हो गया, PASHU PARICHAR हो गया, PATWARI हो गया, राजस्थान की जितनी भी प्रतियोगी परीक्षा उन सब के लिए प्रश्न रामबाण रहने वाले हैं। और ये जो प्रश्न मैं आपको करवाता हूँ, रोज़ रात को 8 बजे इसकी क्विज भी चलती है DENIL CLASSES के टेलीग्राम चैनल पे, जहां आप प्रश्न दे सकते हो और साथ में चेक कर सकते हो कि आपको कितने क्वेश्चन आ रहे हैं। तो चलिए हम शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है कि क्लीन एनर्जी इन्वेस्टर फोरम का आयोजन किस देश में किया जाएगा? सिंगापुर में किया जाएगा। हाल ही में क्लीन एनर्जी इन्वेस्टर फोरम का आयोजन सिंगापुर में किया जाएगा। अगला प्रश्न है कि 40 साल बाद कांस फिल्म फेस्टिवल 2024 में Indian film all we imagine as light को चुना गया। इस फिल्म को किसने निर्देशित किया? पायल कपाड़िया ने किया है। पायल कपाड़िया ने। All we imagine as light, क्या नाम है फिल्म का? All we imagine as light. तो एक तो फिल्म का ध्यान रखना, एक ध्यान रखना पायल कपाड़िया, और 40 साल बाद कांस फिल्म फेस्टिवल 2024 में आपको ध्यान रखना है। हाल ही में ब्रिटिश भौतिक विज्ञानी पीटर हिग्स का 94 वर्ष की आयु में निधन हो गया। उन्होंने किस पार्टिकल की खोज की थी? इन्होंने हिग्स बोसॉन की खोज की थी। हिग्स बोसॉन की खोज की थी, आपको ध्यान रखना। इनका नाम है पीटर हिग्स। ये ब्रिटिश भौतिक विज्ञानी थे। 94 वर्ष की आयु में इनका भी निधन हो गया है। तो ध्यान रखना आपको, हिग्स बोसॉन की इन्होंने खोज की थी। हाल ही में W H O, World Health Organization, W H O द्वारा जारी की गई वैश्विक हेपेटाइटिस रिपोर्ट 2024 में भारत का स्थान दूसरा है। प्रथम स्थान किस देश का है? चीन का स्थान प्रथम है, भारत का स्थान दूसरा है। चीन प्रथम स्थान पे है, भारत दूसरे स्थान पे है। और विश्व स्वास्थ्य दिवस भी अभी हमने थोड़े दिन पहले ही 7 APRIL 2024 को विश्व स्वास्थ्य दिवस मनाया गया है। अगला प्रश्न है कि हाल ही में उत्तर प्रदेश में भगवान राम के धनुष और बाण के आकार का पहला ग्लास स्काई वॉक ब्रिज बनाया गया है। यह किस जिले में स्थित है? चित्रकूट जिले में स्थित है। स्टार लगा लेना, काफ़ी इंपॉर्टेंट ये प्रश्न है। यूपी की राजधानी लखनऊ है। यहाँ के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ हैं। और इस प्रश्न को ढंग से आप रट लेना। यूपी में भगवान राम के धनुष और बाण के आकार का पहला ग्लास स्काई वॉक ब्रिज बनाया गया है। यह किस जिले में है? चित्रकूट जिले में है। उत्तर प्रदेश के चित्रकूट जिले में है। ढंग से रट लेना, एग्जाम वाला प्रश्न है।
अगला प्रश्न है, हाल ही में बाबा साहेब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जयंती कब मनाई गई? चौदह अप्रैल को मनाई गई। चौदह अप्रैल को हमने बाबा साहेब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जयंती मनाई। राष्ट्रीय सुरक्षित मातृत्व दिवस पूछे ग्यारह अप्रैल को मनाया। विश्व होम्योपैथी दिवस पूछे दस अप्रैल को। होम्योपैथी दिवस कब मनाया? दस अप्रैल को मनाया। हिंदी रंगमंच दिवस पूछे तीन अप्रैल को मनाया गया। और राष्ट्रीय समुद्री दिवस पूछे तो पाँच अप्रैल को मनाया गया। और सात अप्रैल को कौन सा दिवस मनाया था? विश्व स्वास्थ्य दिवस हमने सात अप्रैल को मनाया गया था। अगला है, हाल ही में किस राष्ट्रीय किसे किसे है हाल ही में किसे राष्ट्रीय महिला हॉकी कोच नियुक्त किया गया? हरेंद्र सिंह को किया गया। हरेंद्र सिंह को हाल ही में राष्ट्रीय महिला हॉकी कोच के रूप में नियुक्त किया गया। स्टार लगा लेना, एग्जाम वाला प्रश्न है ये भी। हरेंद्र सिंह भारत के पूर्व हॉकी खिलाड़ी हैं और इन्हें द्रोणाचार्य पुरस्कार से भी सम्मानित किया गया है। हाल ही में शोधकर्ताओं ने टेल वैली वन्यजीव अभ्यारण्य, टेल वैली वन्यजीव अभ्यारण्य में तितली की नई प्रजाति नेप्टिस फिलायरा की खोज की है। नेप्टिस फिलायरा की खोज की है। यह किस राज्य में स्थित है? यह अरुणाचल प्रदेश में स्थित है। टेल वैली वन्यजीव अभ्यारण्य किस राज्य में स्थित है? अरुणाचल प्रदेश में स्थित है। तो आपसे पूछा जाएगा कि टेल वैली वन्यजीव अभ्यारण्य अरुणाचल प्रदेश में स्थित है, क्यों चर्चा में है? तितली की नई प्रजाति नेप्टिस फिलायरा की खोज हुई है, इसलिए ये चर्चा में है। इस तरह से आपसे प्रश्न पूछे जा सकते हैं। अरुणाचल प्रदेश की राजधानी पूछ ले, ईटानगर है, ईटानगर है। हाल ही में किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में स्विगी ने अपनी पहली फूड डिलीवरी सर्विस शुरू की है? जम्मू कश्मीर में की है। जम्मू कश्मीर में ये, ये जो प्रश्न है इसमें ऐसे हैं कि जो पहली फूड डिलीवरी शुरू की है, जो पानी से शुरू की है, जल से, जल से जो पहली फूड डिलीवरी शुरू की है स्विगी ने, जम्मू कश्मीर से की है, ये आपको ध्यान रखना है। राष्ट्रीय महिला हॉकी लीग 2024-25 का आयोजन किस राज्य में किया जाएगा? झारखंड में किया जाएगा। झारखंड में राष्ट्रीय महिला हॉकी लीग 2024-25 का आयोजन किया जाएगा। काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। राष्ट्रीय महिला हॉकी लीग 2024-25 झारखंड में। झारखंड की राजधानी रांची है। झारखंड के मुख्यमंत्री कौन है? चंपई सोरेन यहाँ के मुख्यमंत्री हैं। कर्क रेखा पर यह स्थित है। झारखंड की राजधानी जो रांची है वो कर्क रेखा के एकदम पास में है, बिल्कुल एकदम नज़दीक है।
हाल ही में सीबीआई के संयुक्त निदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? अनुराग कुमार को नियुक्त किया गया है। सीबीआई के संयुक्त निदेशक बन गए हैं अनुराग कुमार, ध्यान रखना इंपोर्टेंट है ये भी। सीबीआई के संयुक्त निदेशक कौन बन गए? अनुराग कुमार बन गए हैं। हाल ही में नेपाल में यूपीआई को बढ़ावा देने के लिए किसने हैन पोखरा और ई सेवा के साथ साझेदारी की है? फोन पे ने की है। फोन पे ने की है। किस लिए की है? नेपाल में यूपीआई को बढ़ावा देने के लिए की है। हैन पोखरा और ई सेवा के साथ साझेदारी की है। नेपाल की थोड़ी बात करें, नेपाल की राजधानी काठमांडू हो जाएगी, काठमांडू हो जाएगी। साथ में अगला प्रश्न भी देखना, ये भी नेपाल से संबंधित है। भारत ने किस देश को 35 एम्बुलेंस और छियासठ स्कूल बस उपहार में दी हैं? अभी भारत ने नेपाल को ही दी हैं, 35 एम्बुलेंस दी है और छियासठ स्कूल बस नेपाल को उपहार में भारत ने दी है। तो ये भी आप साथ साथ ध्यान रखना। अगला प्रश्न है कि हाल ही में मूडीज ने 2024 में भारत की जीडीपी कितने प्रतिशत की दर से बढ़ने का अनुमान लगाया है? 6.1 प्रतिशत से बढ़ने का अनुमान लगाया है, 6.1 प्रतिशत। हाल ही में मूडीज ने 2024 में भारत की जीडीपी दर आप ध्यान रखना 6.1 प्रतिशत से लगाया है। तो ये आपको ध्यान रखना है। एक प्रश्न आपसे राजस्थान से है जो मैं आपको कई बार करवा चुका हूँ। राजस्थान जो हमारा है, राजस्थान की आपको बताना है सबसे जो बड़ी, सबसे बड़ी प्रशस्ति कौन सी है? राजस्थान की सबसे बड़ी प्रशस्ति कौन सी है? प्रशस्ति का मतलब हो जाता है किसी की प्रशंसा में जो लिखा गया लेख होता है, शिलालेख पे हो सकता है, शिलालेख अभिलेख पर हो सकता है। तो राजस्थान की सबसे बड़ी प्रशस्ति कौन सी है? तो आपको ध्यान रखना है राजस्थान की जो सबसे बड़ी प्रशस्ति है वो राज प्रशस्ति है। देखो जो राजसमंद झील है, राजसमंद झील का उत्तरी भाग नौ चौकी के नाम से प्रसिद्ध है, जहां संगमरमर के 25 शिलालेखों पर मेवाड़ का इतिहास बप्पा रावल से लेकर महाराणा राजसिंह तक लिखा हुआ है। इसको ही राज प्रशस्ति या राजसिंह प्रशस्ति कहा जाता है। और ये जो प्रशस्ति है ये राजस्थान की और संभवतः विश्व की भी सबसे बड़ी प्रशस्ति है। फिर पूछा जाता है कि ये जो राज प्रशस्ति है इसके रचयिता कौन है? इसके रचयिता रणछोड़ भट्ट तेलंग हैं। रण छोड़ भट्ट तेलंग, रण छोड़, रणछोड़ भट्ट तेलंग है। तो ये जो प्रशस्ति है ये राजस्थान की और संभवतः विश्व की भी सबसे बड़ी प्रशस्ति आपको ध्यान रखना है। तो राजसमंद झील का उत्तरी भाग नौ चौकी के नाम से प्रसिद्ध है, जहां संगमरमर के 25 शिलालेखों पर मेवाड़ का इतिहास है बप्पा रावल से लेकर महाराणा राजसिंह तक लिखा हुआ है।
और यहाँ जो प्रशस्ति है राज प्रशस्ति, ये जो प्रशस्ति है ये विश्व की भी सबसे बड़ी प्रशस्ति मानी जाती है। रचयिता पूछा जा सकता है तो रणछोड़ भट्ट तेलंग रचयिता है। तो ये जो मैंने आपको पंद्रह क्वेश्चंस करवा दिए, इनको ढंग से अच्छे से रट लेना। आप इस वीडियो को जितना ज़्यादा उसके शेयर कर देना, चैनल पे नए हो सब्सक्राइब कर लेना। रात को आठ बजे आप रेडी रहना, तैयार रहना। रात को आठ बजे DENIL CLASSES के टेलीग्राम चैनल पर आपको इन क्वेश्चंस की क्विज भी होती है, जिससे हाथों हाथ आपको पता लग जाता है कि आपके कितने क्वेश्चन सही हुए हैं। तो आपको शेयर ज़रूर कर देना है। धन्यवाद।